श्री गणेशाय नमः। आपका स्वागत है आपके अपने चैनल VASTU GURU में। आज के एपिसोड में मैं तीन मंत्रों को बताने जा रहा हूं, जिसे प्रातः काल उठ कर के आपको अवश्य जपना चाहिए, जिससे ईश्वर की कृपा आप पर सदैव बरसती रहे। साथ ही मैं इन मंत्रों को अर्थ समेत आपको समझाऊंगा भी। इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें एवं बेल आइकॉन जरूर दबाइए, जिससे आने वाले एपिसोड की पहली सूचना आपको मिल सके। चलिए इन मंत्रों को ध्यानपूर्वक सुनिए और याद कर लीजिए। प्रातःकाल उठ कर के अपनी दिनचर्या का आरंभ इन्हीं तीन मंत्रों से आप करें। सबसे पहले मैं बताता हूं कि ब्रह्म मुहूर्त में जागरण का मंत्र क्या है। इसके बाद भूमि वंदना का मंत्र हम जपेंगे। तत्पश्चात मानसिक शुद्धि का मंत्र हम जपेंगे। सूर्योदय से चार घड़ी लगभग डेढ़ घंटे पूर्व ब्रह्म मुहूर्त में ही जग जाना चाहिए। इस समय सोना शास्त्र में निषिद्ध है। प्रातःकाल उठने के बाद मेरे बताए गए मंत्र को ध्यान से पढ़ें एवं प्रभु का स्मरण करें। इसे करावलोकन कहते हैं। कर का मतलब हाथ और अवलोकन का मतलब देखना। प्रातःकाल उठ करके सर्वप्रथम अपनी दोनों हथेलियों को देखना चाहिए। आँखों के खुलते ही दोनों हाथों की हथेलियों को देखते हुए इस श्लोक का पाठ करें। इसे ध्यानपूर्वक सुनें। Karagre वसते लक्ष्मीः करमध्ये सरस्वती करमूले स्थितो ब्रह्मा प्रभाते करदर्शनम्। एक बार पुनः सुने। Karagre वसते लक्ष्मीः करमध्ये सरस्वती करमूले स्थितो ब्रह्मा प्रभाते करदर्शनम्। अर्थात हाथ के अग्रभाग में लक्ष्मी, हाथ के मध्य में सरस्वती और हाथ के मूल भाग में ब्रह्मा जी निवास करते हैं। अतः प्रातः काल दोनों हाथों का अवलोकन करना चाहिए। इस श्लोक को याद कर लें और प्रतिदिन उठ करके इस श्लोक को अपनी हथेली को देखते हुए पढ़ें। इसके बाद हमें भूमि की वंदना करनी चाहिए। बिस्तर से उठकर पृथ्वी पर पैर रखने के पूर्व पृथ्वी माता का अभिवादन करें और उन पर पैर रखने की विवशता के लिए उनसे क्षमा मांगते हुए इस श्लोक का पाठ करें। समुद्रवसने देवी पर्वतस्तनमण्डिते विष्णुपत्नी नमस्तुभ्यं पादस्पर्शं क्षमस्व मे। एक बार फिर से सुने। समुद्रवसने देवी पर्वतस्तनमण्डिते विष्णुपत्नी नमस्तुभ्यं पादस्पर्शं क्षमस्व मे। समुद्र रूपी वस्त्रों को धारण करने वाली पर्वत रूप स्तनों से मंडित भगवान विष्णु की पत्नी पृथ्वी देवी, आप मेरे पाद स्पर्श को क्षमा करें। इसके बाद हमें माता, पिता, गुरु एवं ईश्वर का अभिवादन करना चाहिए। पैर, हाथ, मुख धोकर रात का वस्त्र बदलकर आचमन करें और इन श्लोकों को पढ़कर सभी अंगों पर जल छिड़कें। ऐसा करने से मानसिक स्नान हो जाता है। मानसिक शुद्धि का मंत्र इस प्रकार से है, इसे ध्यानपूर्वक सुने। ओम अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थां गतोऽपि वा यः स्मरेत् पुण्डरीकाक्षं स वायाभ्यन्तरः शुचिः। अतिनीलघनश्यामं नलिनायतलोचनं स्मरामि पुण्डरीकाक्षं तेन स्नातो भवाम्यहम्। एक बार पुनः सुने। ओम अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थां गतोऽपि वा यः स्मरेत् पुण्डरीकाक्षं स बाह्याभ्यन्तरः शुचिः। अतिनीलघनश्यामं नलिनायतलोचनं स्मरामि पुण्डरीकाक्षं तेन स्नातो भवाम्यहम्। इसके बाद मूर्तिमान भगवान, माता पिता एवं गुरुजनों का अभिवादन करें। फिर परमपिता परमात्मा का ध्यान करें। यदि प्रातः काल उठ कर के आप इस प्रकार से अपनी दिनचर्या का आरंभ करेंगे तो आपका दिन शुभ होगा और ईश्वर की कृपा आप पर सदैव बनी रहेगी। यदि आप वास्तुशास्त्र से संबंधित किसी भी शंका का समाधान करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। ऐसी ही प्रामाणिक जानकारियों के लिए देखते रहिए आपका अपना चैनल Vastu Guru. श्री गणेशाय नमः।